योग करेंगे तो निरोग रहेंगे और पूरे विश्व में योग को बढ़ावा देने के लिए आज यानी 21 जून को योग दिवस मनाया जाता है आज पूरा विश्व योग दिवस मना रहा है इसी कड़ी में अलग-अलग शहरों में सामोहिक योग का आयोजन किया गया जबलपुर में उपराश्रपती जगदी धनकषड सीम शिवरा सिंग चोहान समेत हजारों लोगों ने योग किया तो वहीं गौालियर में तीन जगों पर सामोहिक योग कारिक्रम का आयोजन किया गया कांच मिल हजीरा में आयोजित योग कारिक्रम में उर्जा मंतरी प्रद्युम्न सिंग्तों मर योग करते नज़र आए तो वहीं एतिहास के लिए पर प्रशाश्निक अधिकारियों ने योग किया मुरार एलाके में सांसद विवेक नारायन शेजवल कर योग करते नज़र आए योग दिवसपर उपराश्पती से लेकर सीम और पदाधिकारी तक योग करते नज़र आए जो जहां था वहीं कुछ पल के लिए ठहर गया और योग दिवस को एतिहासिक बनाने के लिए आगे आया एक तरफ योग करते हुए तस्वीरें प्रदेश के अलग अलग शेहरों से आई जहां उपराश्पती से लेकर पदाधिकारी तक योग करते नज़र आए तो वहीं योग की अलग तस्वीर भी सामने आई ये तस्वीरें भूपाल से आई जहां वंदे भारत train के यात्री योग की मुद्रा में नज़र आién तस्वीरें देखिए तस्वीरें वंदे भारत train की है और इस ट्रेन में योग गुरू क्रश्नकान्त मिश्रा ने यात्रियों के साथ योग किया साथ ही उन्होंने योग के महत्व को भी बताया तस्वीरों में देख सकते हैं ट्रेन के अंदर अलग-अलग मुद्रा में योग के कई सारे आसन करते हुए लोग नज़र आए माय नर्मदा की नगरी में करीब 750 वर्ष प्राचीन जगदीश मंदिर में इन दिनों जगनात रथिहात्रा महोचाव की धूम है जगदीश मंदिर द्वारा नगर में सैकणों वर्षों से जगनात रथिहात्रा निकाली जा रही है इसमें देश प्रदेश से हजारों लोग शामिल होने आते हैं आशाल मास की दूच पर जगनाद पुरी उडिशा की भांती नर्मदा पुरम में भी विशाल रथियात्रा का आयोजन किया गया जगदीश मंदिर से विधिवत पुजा अर्चना के साथ रथियात्रा महोशा शुरू हुआ जो साथ दिनों तक चलेगा नर्मदा घाट परिस्त श्री जगदीश मंदिर में जगनाद पुरी उडिशा की भांती ही सभी धार में परंपराओं का निर्वहन किया जाता है इनी परंपराओं के मताबिक जेश्ट पूर्णिमा पर भगवान जगनाथ, देवी सुभद्रा और बलभद्र जी को सहस्र धारा से महासनान करवाया गया इसके बाद वो जवर से पिल्थ हो गए थे पंदर दिन के उपचार के बाद इस्वा सोकर भगवान अपने भक्तों का हाल जानने के लिए रथ पर सवार होकर निकले इस दौरान बड़ी संख्या में सादू संत और श्रधालू शामिल हुए रथ यात्रा के दौरान राम सक्खिया और महिला श्रधालू भगवान के अगवानी में नुर्थ्य करते नजर आई वही बड़ी संख्या में श्रधालू भगवान जगनात के दर्शन पूजन के लिए पलक पाउले बिछाए नजर आए नेता कुर्सी के लिए लड़ते हैं और यात्री पता है किसके लिए पहले आप पूरी तस्वीर देखिए चीक पुकार सुनिए फिर हम आपको इस लड़ाई की पूरी कहानी बताएंगे देख लिया सुन लिया अब बताते हैं ये तस्वीर रतलाम स्टेशन की है और ये ट्रेन है डेमू ट्रेन ट्रेन रतलाम से इंदौर के लिए रवाना होने वाली थी लोग ट्रेन में सवार हो गए सबी को बैठनी के लिए सीट चाहिए कोच में इतने लोग सवार थे कि सीट कम पड़ गई और फिर शुरू हो गई ये जंग सीट की दो पक्षों में ट्रेन की सीट को लेकर पहले कहा सुनी हुई फिर देखते ही देखते जंग का कोच जंग का खाड़ा बन गया दोनों तरफ से सीट के लिए लाद घूसे चले मौके पर पुलिस पहुँची कड़ी मशक्कत के बाद दोनों पक्षों के बीच मारपीट को रुकवाया अब ये वीडियो बहुत तेजी से वाइरल हो रहा है घर में सभी खुश थे खुश भी क्यों ना हो इतनी चलचलाती गर्मी में गले को राहत जो मिलने वाली थी सुकून जो मिलने वाला था उन्हें उस राहत को पाने के लिए एक फ्रिज खरीदा ना पड़ा लेकिन राहत सर्फ दो ही दिन की थी दरसल मध्यप्रदेश के मुरैना में एक व्यक्ती का फ्रिज राहत की बज़ए आफ़त बन गया और दो दिन बाद ही फ्रिज का कमप्रिशर फटने से घर में आग लग गई और इसी के साथ पूरे मकान का पिछला हिस्सा ढह गया धमाके के आवास सुनकर घर के आसपास मौजूद पडोसियों में हड़कम मच गया कनीमत ये रही कि घटना के समय कमरे में कोई मौजूद नहीं था आग लगने से लाखों का सामान जलकर प्राख हो गया घटना मुरैना के दिमनी की है जानकारी के मताबिक मौरैना के नगर सेन रोड मंदिर रहने वाले तिंकु माहोर सोमवार को अपने घर में नया फ्रिज लेकर आये थे घर में नया फ्रिज आने पर सब ही खुश थे कर्मी के मौसम में ठंडा पानी मिलेगा इस बात को सोचकर लेकिन ये खुशी खम में बदल गई कमप्रिशर फटा और घर धराशाई हो गया घर में रखा टीवी मौशिंग मशीन सब ही खराब हो गए 36 गड़ के रायपोर के रिम्स में आग लग गई आग लगते ही अस्पताल में अफरात अफरी का माहौल हो गया आग अस्पताल के चौथे फ्लोर के रिकॉर्ड रूम में लगी आग लगते ही फायर बिगेड को सूचना दी गई मौके पर पहुँची फायर बिगेड ने पहले अस्पताल को खाली करवाया इसके बाद फायर फाइटर्स ने अस्पताल में लगी आग को बुझाने का काम शुरू किया हालाके दमकल कर्मियों ने लगभग आधे घंटे में आग पर काबू पा लिया इस आग जनी की घटना में किसी प्रकार की जर्णानी की खबर अब तक नहीं आई है आग लगने की वजह का अब तक पता नहीं चल पाया है तस्वीरों में देख सकते हैं कि चौते फ्लोर के रिकॉर्ड रूम पर आग लगी हुई है फ्लोर से धुएं के घुबारे निकल रहे हैं हालाके आग पर काबू पा लिया गया पुलिस क्या प्रशाशन क्या इन हैं इनका कोई खौफ नहीं ये खुले आम मारपीट करते हैं दादागिरी करते हैं तस्वीरे देख कर यकीन हो जाएगा कि जो बाते हम कह रहे हैं वो सो आने सच है तस्वीर इन दौर की हैं जहां लसूरिया थाने अलाके में बदमाशों ने युवक के साथ मारपीट की इतना ही नहीं पहले इन्होंने युवक को खुब पीटा फिर गालिया दी और फिर खुद के पैर छूने के लिए मजबूर किया अब जो बात सामने आई है उसमें आप देख सकते हैं कि इन बदमाशों की करतूत कैसी थी कैसे वो युवक के पिटाई कर रहे हैं जब पीटने से मन भर गया तो गालिया देते हुए पैर छुआ रहे हैं ये वीडियो बॉम्बे हॉस्पिटल के पास का बताया जा रहा है वीडियो सामने आते ही पुलिस पड़ताल में जुट गई है आपकी एक और तस्वीर हम आपको इंदॉर की दिखाते हैं जहां भीड भाड़ वाले शॉपिंग कॉम्पलेक्स में आग लग गई दरसल इंदॉर के सेंटरल मॉल के बेस्मेंट में अग्यातकार्णों से आग लग गई बेस्मेंट में लगी आग का धुआ बाहर फैल गया मौगे पर फायर ब्रिगेट को सूशना दी गई लेकिन जब फायर ब्रिगेट पहुँची तब तक आग तेजी से फैलने लगी आग लगने से धुए का गुबार बहार आने लगा तस्वीरों में देख सकते हैं बेस्मेंट में लगी आग का धुआ मौल के बाहर कैसे लोगों के दम घुटा रहा है बाहर का पूरा इलाका धुआ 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 हो गया गनीमत ये रही कि जिस समय आग लगी थी मौल में लोग नहीं थे वनना बड़ा हास सा हो सकता था वहीं दमकल की गाड़ियों ने आग पर काबू पा लिया अब हम आपको एक रिश्वत खोरी की तस्वीर दिखाते हैं और सुनाते हैं कि किसी काम को करवाने के लिए कितने पैसे की जरूरत होती है खबर सिवनी की है जहां थाने का हेट कॉंस्टेबल सुरेज सोनी के द्वारा काम करने के एवज में रिश्वत के तौर पर पैसे की दिमाट की गई हेट कॉंस्टेबल कह रहा है कि इनने में काम नहीं चलेगा दरसल वाइरल वीडियो में हेट कॉंस्टेबल लडाई छगड़े के आरोपियों से प्रकरण की चार्च में रियायम देनी की एविज में 4000 रुपियों की रिश्वित की मांग करता हुआ नजर आ रहा है वहीं वीडियो वाइरल होने के बाद पुलिस पतादिकारी चुप भी साधे हुए है जब सईया भये कोतवाल तो डर काहे का लेकिन सोच ये जब सईया ही कोतवाल हो तो फिर क्या कहना इस वीडियो को देख कर समझा जाएगा कि आखिर किस कोतवाल की बात हो रही है जी हाँ जो सामने मोटर साइकल पर पुलिस वाले सहा सवार हैं हम उनी की बात कर रहे हैं दरसल ये कोतवाल बाइक में स्कूटी का नमबर लगा कर घूम रहे हैं पुलिस अभयान चालक वहानों की चेकिंग करती है चालान भी कटती है और हिदायत भी देती है एक-एक वहानों का वेरिफिकेशन और गाड़ी के नमबर का मिलान भी करती है कानून भी सब के लिए समान है मगर रिवा जिले के जवाथाना में पदस्त धरोगा जी के लिए अलग कानून है उपनिरिक्षक वीपी वर्मा की हीरो होंडर स्प्लेंडर बाइक के नमबर पर नजर डाले तो ऐसा बताया जा रहा है कि ये नमबर बजाज स्कूटी का नमबर है तीन साल से दरोगा जी इसी बाइक से फर्राटे मार रहे है वाहन चेकिंग के नाम पर सड़क पर पुलिस आमजन के वाहन एवम नमबर की बारीकी से जाच करती है लेकिन वर्मा जी की बाइक की चेकिंग कोई नहीं करता बाइक का नमबर MP19E56 लिखा हुआ है जबकि ये नमबर बजाज स्कूटर का है ओनलाइन सर्च करने पर पता चला कि ओनर ताज मोहमद पुत्र मोहमद हनीफ निवासी कामता टोला आर्टियो सतना दिखा रहा है उक्त नमबर का रेजिस्टेशन 20 जून 2000 में हुआ है जिसकी वैत ता 23 जून 2015 है अब ऐसे में अगर ये जानकारी सही है तो फिर वर्मा जी की बाइक में ये नमबर कहां से आया वीडियो वाइरल होने के बाद MP विवेक सी ने पूरे मामले को संग्यान में लेकर SDOP डबोरा विनोस सी को जाच के लिए निर्देश दिये अब देखना ये है कि इस बात में कितनी सचाई है और अगर है तो फिर वर्मा जी पर क्या कारवाई होती है पहले शादी के दिन दूले और बारातियों में जमकर मार पीठ हो जाती है फिर शादी के बाद दुलहन की विदाई नहीं होती जब शादी के एक महिने बाद युवक अपनी पत्नी को ससुराल लेने पहुंसता है तो ससुराल में उसकी संदेहास्पत परिस्टियों में मौत हो जाती है मामला रीवा के मनगवा गाउं का है जहां जहर खाने से युवक की मौत हो गई मौत के पता के मौताबिक उसके बेटे को फोन करके विदाई के लिए बुलाया गया और फिर उसकी हत्या कर दी गई परिजनों ने कुछ तस्वीरे भी उपलब्द करवाई हैं इसमें देखा जा रहा है कि जहर की शीशी लड़की के पिता के हाथ में है लड़के की हालत बिगडने के बाद लड़की के परिजनों ने उससे संजाई गांदी अस्पताल में छोड़ा और फरार हो गए मामली की शिकायत पुलिस में की गई है मौके पर पहुंची पुलिस ने मामला दर्ज कर पलताल शुरू कर दी है सड़क हास्ते की कई तस्वीरें सामने आती रहती है कभी बाइक की टककर, कभी बस, कभी ट्रक की बस से भिडन लेकिन यह हास्ता है तो हास्ता, लेकिन थोड़ा अलग है दरसल राजधानी भुपाल के राती बड़ शेत्र में एक बड़ा हास्ता हुआ है एक तेज रफ्तार बाइक सवार कुए में जागी रा 20 फिट गहरे कुए में गिनने से यूवक की मौथ हो गई बता दे बाइक पर दो यूवक सवार थे, जिसमें से एक की मौथ हुई है, वहीं एक घायल है बताया ये भी जा रहा है कि दोनों यूवक शराप के नशे में थे और नशे के कारण ये हास्ता हुआ है दोनों यूवक खजूरी सडक से भोपाला रहे थे, वहीं हास्ते के बाद मौके पर पहुँची NDRF की टीम ने शव को निकाला देश और दुनिया में योग दिवस को लेका रुट्साह देखा गया लेकिन जल की सता पर योग आसन करना और घंटों योग के किसी आसन की मुद्रा में सता पर बने रहना सुनने में कुछ अजीब जरूर लग रहा होगा लेकिन खंटवा के गणगोर घाट पर बच्चे युवां महिलाओं और बुजर्ग जल योग करते नज़र आए बच्चों युवां महिलाओं और बुजर्गों के जल योग को देकर आप दंग रह जाएंगे तस्वीरे खंडवा के गणगोर घाट की हैं योग दिवस पर लोग पानी पर योग करते नज़र आए लहरों के राजा गुरूप द्वारा यहां तैराकी के साथ योग के इस खास अंदाज को बढ़ावा दिया जा रहा है अंताराश्ट्रिय योग दिवस को यादगार बनाने की ये तैयारियां काफी पहले से शुरू हो गई थी आपना नदी के गणगोर घाट पर छोटे छोटे बच्चे पानी की सता पर कई घंटे जल योग करते हैं इससे देखकर लोग दंग रह जाते हैं इससे पहले लहरों के राजा गुरुप द्वारा तैराकी करते हुए तेरंगा यात्रा निकाली गई इसे देश के प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने ट्वीड भी किया युवाओं की तारीव भी की थी अपानी की सता पर यहां जल योग करने वाले घंटों प्राणायाम, पदमासन, ब्रह्मासन, तालकासन, गरुनासन के मुद्रा में खड़े और बैठे रहते हैं लगभग चार घंटे तक यह ऐसा कर सकते हैं जल योग करने वालों का क्याना है कि यह एक तपस्या है और इसे सीखने के लिए योग और तैरा की आना ज़रूरी है इसे करते समय कई खत्रे भी होते हैं लेहाजा इसे प्रशिक्षकों की निगरानी में किया जा रहा है अरब सागर की लहरों को पार करते हुए बेपर जॉए तूफान मध्यप्रदेश महँच गया है प्रदेश में तूफान का असर देखना भी शुरू हो गया है तूफान के असर की वजह से भोपाल इंदौर समेश 17 जलों में बारिश की आशंका जताई गई है गौलियर चंबल संभाग में सबसे जादा असर देखने के लिए मिल रहा है जहां पिछले दिनों बारिश होई वहीं आज गौलियर गुना अशोक नगर शुपुरी में भी भारी बारिश की चेताबनी जारी की गई है दतिया भिण मुरैना और शुपुर में भी बारिश की आशंका जताई गई है ये बारिश मौनसून से पहले की बारिश है जिसे ना तो प्री मौनसून बारिश कह सकते हैं और ना ही मौनसून की बारिश ये तो तूफान के असर की बारिश है गर्मी की वज़ा से आग लगने की घटनाएं बहुत जादा देखने को मिल रही है इस भीशन गर्मी में जरा सी आग भी बवंडर बन जाती है आग की एक ऐसी ही तस्वीर 36 गड़ के सूरजपुर से आई है जहां भूसा गोदाम में आग लग गई आग उंच डीही के डुमरिया भूसा गोदाम में लगी देखते ही देखते भूसे की वज़े से आग बेकाबू हो गई मौके पर दमकल विभाग को सूचित किया गया दमकल मौके पर पहुंची और आग बुझाने में जुट गई इसी दारान आग बुझाते हुए एक दमकल कर्मी आग में जुलस गया तस्वीरों में देख सकते हैं कि आग की वज़े से कैसे धुए का गुबारा निकल रहा है वही करंड की चपेट में आने से नगर सेना का जवान घायल हो गया जवान उज्जेन सिंग जिलास्पताल में भरती करवाय गया है तो वही कड़ी मशक्कत के बाद दमकल विभाग ने आग पर काबू पा लिया 36 गड़ समेत पडोसी राजे ओडीशा जहारखंड में गर्मी का कहर जारी है इसके अलावा बिहार, तिलंगाना और पश्चिम मंगाल में भी गर्मी का सितम देखने के लिए मिल रहा है 36 गड़ में तो इननों हीट वेव चल रही है केंद्र ने प्रभावित राजेों के साथ बड़ी बैठक का फैसला किया प्रभावित राजेों जिसमें 36 गड़ भी मुख्य रूप से शामिल है कि स्टेट डिजास्टर मेनेजमेंट के साथ बैठक हुई बैठक में केंद्रिय स्वास्य मंत्री मंसुक मांडविया शामिल हुए और हीट वेव के कारण आ रही परिशानियों पर चर्चा की कहते हैं परचाई कभी इंसान का साथ नहीं छोड़ती लेकिन ये ऐसी जगा है जहां परचाई भी साथ छोड़ देती है इसकी वजह रहसे रुमांच नहीं भूगोल के सिध्धान्त है बैसा मुंडा अनोखी जगा है यहां से करक रेखा गुजरती है लेकिन बैसा मुंडा की खासिया सिर्फ यहीं नहीं ये भारत में अकेला ऐसा अस्थान जहां करक रेखा और भारती इमानक समय रेखा एक दूसरे को काटती है वैसे तो साल में 365 दिन होते हैं और हर दिन 24 गंटे का होता है लेकिन 21 जून को दिन सबसे लंबा और रात छोटी होती है इस दिन सूर्य करक रेखा के उपर होता है इस दिन दोपहर में एक ऐसा भी समय आता है जब परच्छाई भी साथ छोड़ देती है बात भैसा मुंडा की करें तो करक रेखा और भारती मानक समय रेखा की वज़े से इस स्थान का महत्व और भी बढ़ जाता है चात्रों में भैसा मुंडा को लेकर बेहद उत्सुकता रहती है भुगोल का जो पार्ट वो केताबों में पढ़ते हैं यहां उन्हें वो देखने को मिलता है जिस स्थान पर करक रेखा और भारती मानक समय रेखा मिलती है उसे देखने के लिए लोग यहां आते हैं भैसा मुंडा के इस खासियत को देखते हुए ततकालीन कलेक्टर ने चार साल पहले इससे परेटन इस्थान के तौर पर विक्सित करने का प्रयास किया था लेकिन यह योजना अधूरी रह गई बूगोल और भैसा मुंडा का महत्व अधिकारी जानते हैं लेकिन आम लोग भी इसस्थान के बारे में जाने इसके लिए पहल की जरूरत है भैसा मुंडा को परेटन इस्थल भी बनाया जा सकता है लेकिन इसके लिए प्रयास नजर नहीं आ रहे जब ताली बचती है तो गाली या बचती है तो गाली या भी मिलती है तो अपना ध्यान गालीओं पर ना देकर तालीओं पर देना चाहिए बाबा के लिए ये जीवन सूत्र महतोपून भी है इनके भक्त लाखों में है लेकिन विरोधियों की संख्या भी कम नहीं जो इन्हें भला बुरा कहने का कोई मौका नहीं छोड़ते अपने बयानों की वजह से भी बाबा अकसर निशाने पर रहते हैं ऐसे में तालियों और गालियों वाला ये ज्यान बाबा के लिए बिलकुल फिट है बाबा यानी बागिश्वार धाम के पंडित धीरेंदर कर्शन शास्त्री पांच दिनों के अज्यातवास के बाद लोट आए हैं इस दोरान बाबा ने ना सिर्फ जीवन सूत्र सीखा बलके छोटे बच्चों को सनातन धर्म के सिक्षा देने के लिए पुस्तक लिखने का काम भी पूरा किया बाबा ने अपने आगे का कारीकरम भी बताया राजगर में श्री हनूमत चरित्र करने की बात कही और बागिष्ट्वार धाम में गुरु पूरु नीमा महुच्षों मनानी की जानकारी भी दी तो बाबा ने अपनी यात्रा पूरी कर ली है अज्यातपास में अद्भुध्यान भी राप्त किया है बाबा की शब्दों में कहें तो जीवन सूत्र सीखा है जैसे इनका प्रवचन भक्तों के काम आता है ये जीवन सूत्र बाबा के काम आएगा